ओम नमः शिवाय। आत्मा त्वं गिरजामती सहचरा प्राणशरीरं ग्रहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधि स्थितिर्संचारा पदयो प्रदक्षिण विधे स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम भविष्यवाणी। आपके साथ मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा, लेकर आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। देखते हैं किस राशि को क्या मिलने वाला है इस सप्ताह। आइए सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। तो मेष राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह थोड़ी व्यस्तता लिए रहेगा। इस सप्ताह करियर कारोबार में प्रगति होगी और आय के नए स्रोत बनेंगे। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में फैसला आपके पक्ष में जाएगा। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जुटे छात्रों को सप्ताह के अंत तक कोई सुखद समाचार सुनने को मिल सकता है। सप्ताह के मध्य किसी प्रभावी व्यक्ति की मदद से आपका कोई बड़ा कार्य पूरा होगा, जिससे घर में खुशियों का माहौल रहेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में महिला प्रोफेशनलों को कुछ एक दिक्कतें आ सकती हैं। इस दौरान समय और संबंध दोनों का विशेष ख्याल रखना होगा और प्रेम संबंध मजबूत होंगे। लव पार्टनर से कोई सरप्राइज गिफ्ट भी मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। इस सप्ताह अपनी सेहत को लेकर विशेष ख्याल रखें। इस दौरान आपको कोई पुराना रोग उभर सकता है। आपके लिए उपाय है कि आप लक्ष्मी स्तोत्र या देवी कवच स्तोत्र में से किसी एक स्तोत्र का पाठ करें और प्रतिदिन केसर का तिलक लगाएं। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृष राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह अपने करियर और कारोबार को लेकर बहुत सजग रहना होगा। आपके विरोधी आपको हानि पहुंचाने का प्रयास कर सकते हैं। इस दौरान किसी के बहकावे में आने की बजाय अपने विवेक से ही कोई बड़ा फैसला लें। सप्ताह के उत्तरार्ध में महिलाओं को घरेलू चिंताएं सताएंगी। संतान पक्ष को लेकर मन चिंतित रहेगा और छात्रों का मन पढ़ाई से उचट सकता है। इस दौरान अपनी वाणी और व्यवहार पर संयम बनाए रखें और लोगों से शालीनता से पेश आएं। प्रेम संबंधों को लेकर किसी भी प्रकार का उतावलापन या प्रदर्शन आपको परेशानी में भी डाल सकता है। जीवन साथी की भावनाओं की अनदेखी ना करें। वाहन को सावधानी पूर्वक चलाएं, अन्यथा चोट चपेट लगने की भी आशंका है। आपके लिए उपाय है कि शक्ति की साधना करें और प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें। तो अब आते हैं मिथुन राशि।
तो मिथुन राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह मिला जुला साबित होगा। सप्ताह की शुरुआत में घर परिवार की कुछ एक समस्याओं को लेकर मन विचलित रहेगा और परिजनों के साथ किसी बात को लेकर अनबन भी हो सकती है। भूमि भवन को क्रय विक्रय करने से जुड़े मामलों को कुछ समय के लिए आपको टाल देना चाहिए तो बहुत ही बेहतर रहेंगे। सप्ताह के मध्य में चाहे अनचाहे लंबी या छोटी दूरी की यात्रा भी करनी पड़ सकती है। यात्रा के दौरान आपको अपनी सेहत और सामान के प्रति सजग रहना होगा, दोनों का बहुत ख्याल रखना होगा। महिलाओं के लिए समय मध्यम है। कामकाजी महिलाओं को घर एवं ऑफिस के बीच तारतम्य बनाए रखने में कुछ एक दिक्कतें आएंगी और विज्ञापन एवं मार्केटिंग से जुड़े लोगों को कुछ एक उलझने रहेंगी। कठिन समय में लव पार्टनर हो या जीवन साथी, उसका आपको पूरा साथ मिलेगा। तो आपके लिए उपाय है, भगवान विष्णु की पूजा करें, प्रतिदिन विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ करें। तो अब आते हैं कर्क राशि। तो कर्क राशि के जो जातक हैं उनका यह सप्ताह स्नेहिल हृदय व बुद्धिमत्ता से जीवन के सुखों का आनंद उठाएंगे। आपकी ऊर्जा चरम पर रहेगी। आत्मीय साथी की तलाश पूरी हो सकती है। ऐसे लोगों के साथ समय बिताएंगे जो भावनात्मक संतुष्टि देने के साथ ही बौद्धिक ज्ञान से समृद्ध करेंगे। ध्यान मार्ग से आध्यात्मिक उत्कर्ष को प्राप्त करेंगे। सप्ताहांत में बच्चों के साथ समय बिताएंगे और समझदारी के नए द्वार खुलेंगे। वह सिक्के के दूसरे पहलू को देखना मुमकिन होगा। आपके लिए शुभ अंक आठ, शुभ रंग रेनबो पेस्टल्स। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप भैरव मंदिर में जाकर उन्हें मदिरा दान करें। अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह की शुरुआत में ही किसी बड़े मामले में सफलता मिलने से मन प्रसन्न रहेगा और इस दौरान आपका यश और सम्मान बढ़ेगा। किसी वरिष्ठ व्यक्ति से मुलाकात होगी जिसकी मदद से भविष्य में लाभ की योजनाओं पर काम करने का मौका मिलेगा। सेहत की दृष्टि से यह सप्ताह अच्छा रहेगा और सप्ताह के उत्तरार्ध में सुख सुविधा से जुड़ी चीजों पर धन खर्च करने का योग बनेगा। इस दौरान आय के नए स्रोत बनेंगे और बाजार में फंसा पैसा भी अप्रत्याशित रूप से निकल आएगा और नौकरी पेशा लोगों के पदोन्नति के योग बनेंगे। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। लव पार्टनर के साथ बेहतर समय बिताने के लिए मौका मिलेगा और लव पार्टनर से कोई बड़ा सरप्राइज भी मिल सकता है। संभव है कि आपके प्रेम संबंधों को परिजन भी स्वीकार कर लें। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। आपके लिए उपाय है, सूर्यदेव को चंदन मिश्रित जल से अर्घ दें और प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह धैर्य के साथ आगे बढ़ना होगा। आपकी कार्य योजना में भले ही थोड़ा विलंब हो जाए, लेकिन आपके सोचे हुए कार्य जरूर ही पूरे होंगे। कार्यों में आ रही अड़चनों को दूर करने के लिए मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा और यदि पूर्व में आपने कोई कर्जा भी ले रखा है तो इस सप्ताह चुकाने के योग भी बनेंगे। सप्ताह के उत्तरार्ध में जीवन साथी से जुड़ी कोई समस्या दूर होने पर मन को सुकून मिलेगा और प्रेम संबंधों में उपजी गलत फहमियों को दूर करने में किसी महिला मित्र की भूमिका काफी अहम साबित हो सकती है। जीवन के कठिन समय में जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा और सेहत को लेकर किसी भी प्रकार की लापरवाही करने से बचें। खान पान का विशेष ख्याल रखें। आपके लिए उपाय है, छेद वाले तांबे के सिक्के को बहते हुए पानी में बहाएं और प्रतिदिन शालिग्राम का पूजन करके प्रसाद में तुलसी पत्र चढ़ाएं और उसका सेवन करें। अब आते हैं तुला राशि। तो तुला राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह मित्रों एवं परिजनों का कदम कदम पर साथ मिलेगा। स्वजनों की मदद से आपकी कोई बड़ी आर्थिक चिंता भी दूर होगी और नौकरी पेशा लोगों का समय बीते सप्ताह के मुकाबले ठीक है। कार्यक्षेत्र में सीनियर्स का पूरा सहयोग मिलेगा और फुटकर व्यवसायियों को लाभ मिलेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी सरकारी निर्णय से आपको अप्रत्याशित लाभ मिल सकता है। संतान पक्ष की तरफ से कोई सुखद समाचार मिलने से घर में खुशियों का माहौल बना रहेगा, लेकिन विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ेगा। यदि आप किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो संभव है कि इस सप्ताह आपकी बात भी बन जाए और दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। हालांकि जीवन साथी की सेहत को लेकर मन भी चिंतित रहेगा। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं और आपके लिए जो उपाय है, घी, दही, दूध आदि का दान करें और श्री सूक्त का प्रतिदिन पाठ करें। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि के जातकों को इस सप्ताह की शुरुआत में कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट या लाभ से जुड़ा सौदा करने का मौका मिल सकता है। उच्च शिक्षा को लेकर प्रयासरत छात्रों की मनोकामना पूरी होगी और छात्रों एवं युवाओं को प्रगति की नई दिशा मिलेगी और भविष्य की योजनाओं को लेकर सहयोगियों के साथ विचार विमर्श भी होगा। महिला प्रोफेशनलों के लिए समय अनुकूल है। चिकित्सा जगत से जुड़े लोगों का समय बेहतर है और सप्ताह के उत्तरार्ध में संतान पक्ष से कोई सुखद समाचार की प्राप्ति भी होगी, जिससे घर में खुशियों का माहौल बना रहेगा और आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। परिजन आपके प्रेम संबंध को स्वीकार कर सकते हैं और सप्ताह के अंत में परिवार के साथ लंबी दूरी की यात्रा पर घूमने फिरने का प्रोग्राम भी बन सकता है। हालांकि सफर में अपनी सेहत का विशेष ख्याल रखें। आपके लिए उपाय है कि आप गाय को गुड़ खिलाएं और हनुमत उपासना करें। प्रतिदिन हो सके तो सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें। तो अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह काफी उठापटक वाला साबित हो सकता है। सप्ताह की शुरुआत में ही परिवार के किसी प्रिय सदस्य की सेहत को लेकर मन आपका चिंतित रहेगा। कामकाज की अति व्यस्तता के चलते शारीरिक थकान बनी रहेगी और कार्यों में सफलता पाने के लिए समय का प्रबंधन करके आपको चलना होगा। किसी भी प्रकार का आलस्य या हीला हवाली आपके बने बनाए काम को बिगाड़ सकता है। सुख सुविधाओं पर सोच समझकर खर्चा करें और धन का प्रबंधन करके चलें, अन्यथा उधार लेने की नौबत आ सकती है। प्रेम संबंध हो या दाम्पत्य जीवन, उसके प्रति पूरी तरह से ईमानदार रहें। हालांकि कठिन समय में आपका लव पार्टनर आपके साथ चट्टान की तरह खड़ा रहेगा और जीवन साथी की सेहत को लेकर आपका मन चिंतित रहेगा। आपके लिए उपाय है, भगवान दत्तात्रेय की पूजा करें और अपने गुरु या इष्ट देव की प्रतिमा पर पीले रंग के पुष्प एवं फल चढ़ाएं। अब आते हैं मकर राशि। तो मकर राशि के जो जातक हैं उनको यह सप्ताह बहुत ही संभल कर चलने की आवश्यकता है। इस सप्ताह रोग एवं शत्रु दोनों ही आपकी चिंता का बड़ा कारण बन सकते हैं और कार्य क्षेत्र में कामकाज का बोझा भी बढ़ सकता है। आर्थिक समस्या का निवारण ना हो पाने के कारण मन आपका खिन्न रहेगा और कार्य क्षेत्र में अपने कार्य पर फोकस करें, दूसरों के बहकावे में आने से बचें, किसी को धन उधार देने से बचें, अन्यथा आपका धन भी फंस सकता है। महिलाओं को कुछ एक उलझने बनी रहेंगी। छात्रों का मन पढ़ाई से उचट सकता है। सेहत को लेकर किसी भी प्रकार की अनदेखी ना करें, कोई पुराना रोग एक बार फिर से उभर सकता है। प्रेम संबंधों में सावधानी के साथ कदम बढ़ाएं और जीवन साथी की भावनाओं की अनदेखी ना करें। आपके लिए उपाय है, शनिवार का व्रत रखें और प्रतिदिन भगवान शिव को दूध एवं तिल चढ़ाएं। अब आते हैं कुंभ राशि। तो कुंभ राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह मध्यम फल देने वाला होगा। ऐसे में किसी भी कार्य को करते समय खूब सावधानी बरतें। भाग्य का अपेक्षानुरूप साथ ना मिलने से कार्यों में कुछ एक व्यवधान भी आ सकता है और जल्दबाजी या फिर भावनाओं में बहकर कोई बड़ा निर्णय लेने से आपको बचना है। कार्यक्षेत्र में सहयोगियों का साथ नहीं मिलने पर आप खुद को अकेला महसूस कर सकते हैं और इस पूरे सप्ताह वाहन आदि चलाते समय खूब सावधानी बरतें। कामकाज के सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा भी करनी पड़ सकती है। सप्ताह के अंत में कोई पारिवारिक समस्या चिंता का बड़ा कारण बन सकती है। प्रेम संबंधों में सोच समझकर कदम आगे बढ़ाएं, अन्यथा आपके बने बनाए संबंध भी बिगड़ सकते हैं और कठिन समय में जीवन साथी का साथ बना रहेगा। आपके लिए उपाय है, शनिवार के दिन पीपल के नीचे दिया जलाएं और प्रतिदिन हनुमान जी की उपासना करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें।
तो अब आते हैं मीन राशि। तो मीन राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह अत्यंत शुभ साबित होगा। सोचे हुए कार्य समय पर पूरे होने पर मन प्रसन्न रहेगा और मित्रों एवं परिजनों का पूरा सहयोग मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सीनियर्स आपके कार्य की प्रशंसा करेंगे। सप्ताह के मध्य में किसी प्रभावी व्यक्ति अथवा सत्ता पक्ष से सहयोग मिलने पर लाभ की कोई बड़ी योजना पर आगे कदम बढ़ाएंगे। अध्ययन एवं लेखन कार्य में रुचि बढ़ेगी। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जुटे छात्रों को मेहनत करने पर सफलता के पूरे योग बनेंगे और कामकाजी महिलाओं के लिए समय अनुकूल है। सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी प्रिय व्यक्ति के घर पर आगमन से खुशियों का माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी के साथ लंबी दूरी की यात्रा पर भी निकल सकते हैं। तो आपके लिए जो उपाय है वो है चांदी की कटोरी में केसर घोलकर प्रतिदिन मस्तक पर तिलक के रूप में लगाएं और भगवान विष्णु की प्रतिदिन साधना करें, आपके लिए अति उत्तम लाभदायक साबित होगी। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार, ओम नमः शिवाय। अगले सप्ताह फिर मिलते हैं आपके नए राशिफल के साथ। मंत्रार्था सफला संतो सफला संतु मनोरथा, शत्रुणां बुद्धिनाशाय मित्राणां यस्तव।